किसी भी फ्रीलांसिंग कंपनी की वेबसाइट पे जाके देखिए, सबसे ज़्यादा जॉब्स मार्केटिंग के अंदर किस चीज़ की हैं, या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जॉब पोर्टल को उठा के देखें या इश्तेहारात को उठा के देखें तो आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा जॉब्स मार्केट में इस टाइम digital marketing की हैं। लेकिन ये digital marketing है क्या चीज़? मैंने तो यही सुना है कि अगर आपका कंप्यूटर साइंस का बैकग्राउंड नहीं है या आप कंप्यूटर के अंदर महारत नहीं रखते तो भाई आप डिजिटल तो कोई चीज़ कर नहीं सकते। तो आइए सेशन के अंदर मैं आपको बड़े ही आसान तरीके से एक्सप्लेन करूंगा कि digital marketing है क्या, और फिर आपने ये देखना है कि क्या आप बगैर कंप्यूटर के नॉलेज के या कंप्यूटर के अंदर महारत ना रखते हुए digital marketing की जॉब्स करके फ्रीलांसिंग के थ्रू पैसे कमा सकते हैं। इस सेशन को एक्सप्लेन मैं दो किरदारों के थ्रू करूंगा। ये दो किरदार भाई हैं। एक का नाम मिस्टर नदीम है। मिस्टर नदीम जो हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के किरदार हैं। रोज़ इन्होंने सुबह उठना है, पैंट कोट पहनना है, टाई पहननी है और नाश्ता करके ऑफिस पहुंचना है एग्जैक्ट नौ बजे। सारा दिन काम करते हैं पाँच बजे तक, और पाँच बजे से पहले नौ से दस लोगों को आ, कोई चीज़ सेल करके उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं और फिर घर आ जाते हैं, और महीने के बाद उनकी तनख्वाह उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाती है। अब इन्हीं नदीम साहब का एक छोटा भाई भी है, उसका नाम है अजलान। ज़रा अजलान के बाल देखिए आप। ये रोज़ सुबह लेट उठता है, सात से आठ घंटे कंप्यूटर के ऊपर स्पेंड करता है और शाम को दोस्तों के साथ भी जाता है। ऑनलाइन बैठा ये भी कुछ बेच रहा है, कहता तो यही है कि कंपनीज के साथ ऑनलाइन कम्युनिकेट कर रहा है किसी प्रोजेक्ट्स के ऊपर। माँ बाप काफ़ी परेशान हैं इसके केस के अंदर, लेकिन महीने के बाद अजलान की तनख्वाह as compare to mister Nadeem कभी कभार ज़्यादा है। तो मेरा सवाल आपसे इस टाइम ये है कि मिस्टर अजलान और मिस्टर नदीम हैं तो भाई, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है? कर तो मार्केटिंग की जॉब रहे हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है? तो दोस्तों बोथ आर मार्केटियर्स, लेकिन नदीम साहब हैं ट्रेडिशनल मार्केटियर। ट्रेडिशनल मार्केटियर से मुराद सुबह उठ के ऑफिस जाना, ऑफिस जाके ट्रेडिशनल सेलिंग करनी, सेलिंग के बाद कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाने कस्टमर से और वापस घर आ जाना। जबकि Azlan on the other hand is a modern marketeer, जिसको हम दूसरे लफ्ज़ों में digital marketing भी कहते हैं या डिजिटल मार्केटियर भी कहते हैं, जो digital marketing की जॉब्स करता है फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स के ऊपर बैठ के। अब इस एग्जाम्पल के बाद आप सोच ही रहे होंगे कि तो फिर digital marketing हुई क्या? सुबह लेट उठने का नाम digital marketing है?
या सात से आठ घंटे कंप्यूटर के ऊपर टाइम स्पेंड करने का नाम Digital Marketing है? तो आइए let's have a look on the definition. आसान लफ्जों में Digital Marketing है all those marketing activities done on modern digital channels. याद करें पिछला एक सेशन कि जिसके अंदर मैंने आपको डिफरेंट डिजिटल मीडिया के बारे में बताया था, डिफरेंट digital channels के बारे में बताया था। तो Digital Marketing नाम है वो तमाम मार्केटिंग के काम कि जो आप कंप्यूटर को यूज करके कर रहे हैं आजकल के दौर में, उसको Digital Marketing कहते हैं। लेकिन वो काम कौन से हैं? What are those activities? So let's have a look. The first activity is called paid advertisement. Freelancing की वेबसाइट्स के ऊपर जब आप जाके देखें तो अक्सर आपको नजर आएगा कि कुछ ऑर्गेनाइजेशंस कहती ये हैं कि आप हमारे लिए पेड एडवर्टाइजमेंट्स करें, मतलब आप डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर जाकर हमारी कंपनी के इश्तेहारात दें। अब विदाउट नेमिंग एनी वेबसाइट अगर आप थोड़ा रिकॉल करें तो आप लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू क्रिकेट मैच देख रहे हैं या ऑनलाइन इंटरनेट के ऊपर क्रिकेट मैच देख रहे हैं क्योंकि बिजली नहीं आ रही और टीवी चल नहीं रहा, तो आपको राइट और लेफ्ट अक्सर कंपनीज के एड्स नजर आते हैं, उसको हम पेड एडवर्टाइजमेंट कहते हैं। दूसरी जो मार्केटिंग एक्टिविटी है उसको हम कहते हैं social media marketing. Social media marketing क्या है? बड़ा सिंपल, Facebook के ऊपर मार्केटिंग करना। आप एक शर्ट बनाने वाली कंपनी है और Facebook के ऊपर आपकी कंपनी के इश्तेहारात चलेंगे और कस्टमर आपके साथ कम्युनिकेट करेगा। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ रहा है email and SMS marketing. अच्छा, ईमेल और एसएमएस मार्केटिंग के साथ मैं व्हाट्सएप मार्केटिंग को भी ऐड करूंगा, मैं वाइबर मार्केटिंग को भी ऐड करूंगा, बल्कि सारे का सारा मोबाइल मार्केटिंग को मैं ऐड करूंगा। क्यों? क्योंकि आजकल के दौर में ईमेल और एसएमएस पुराना होता जा रहा है, तो व्हाट्सएप उसकी जगह ले रहा है, तो उन एक्टिविटीज को करना भी Digital Marketing के जुमरे में आता है। इसके बाद हमारे पास आता है Search Engine Optimization. बड़ी टेक्निकल सी टर्म है, काफी लोग डर भी जाते हैं इससे। इससे मुराद सिर्फ ये है कि जब भी कोई आपकी कंपनी का नाम गूगल के ऊपर सर्च करे तो आपकी कंपनी का एड्रेस, वेब एड्रेस और उसकी डिटेल सबसे टॉप पे आनी चाहिए, और उसका एक पूरा प्रोसेस है जिसके बारे में हम इस कोर्स के अंदर मजीद आगे चल के डिस्कस भी करेंगे। इसके बाद हमारे पास आती है एक्टिविटी मोबाइल मार्केटिंग की। अब ये मोबाइल मार्केटिंग क्या है भाई? मैंने व्हाट्सएप की और ईमेल की और एसएमएस की तो बात कर दी। मोबाइल मार्केटिंग से मुराद ये है कि वो सारी चीज़ें जो यूज़र या वो सारे प्लेटफॉर्म जो यूज़र मोबाइल के ऊपर यूज़ कर रहा है, या आसान लफ्ज़ों में अगर इसको मैं एक्सप्लेन करूं, वो सारी ऐप्स जो, आ, यूज़र, आ, अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर यूज़ कर रहा है, कंपनी उन ऐप्स को यूज़ करके कैसे अपना पैगाम कस्टमर तक पहुंचा सकती है। तो दोस्तों, इन सब एक्टिविटीज़ के बाद आप अब सोच रहे होंगे कि क्या हमने अभी भी कोई चीज़ इसमें मिस की है? क्या अभी भी कोई Digital Marketing की ऐसी जॉब है कि जो नदीम साहब तो कर रहे हैं लेकिन अजलान कर नहीं सकता? एक है जिसको हम कहते हैं मार्केटिंग रिसर्च, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की जॉब है। कंपनीज आपको पैसे पे करती हैं कि आप हमारे दिए गए टॉपिक के ऊपर मार्केट से डाटा कलेक्ट करें, उसके ऊपर रिपोर्ट बनाएं और रिपोर्ट बना के हमें दें।
तो इन सब एक्टिविटीज़ को देखकर आपके जहन में क्या आता है? क्या अगर आपके पास कंप्यूटर के अंदर महारत नहीं है या आप कोडिंग नहीं कर सकते तो क्या still can you do digital marketing jobs? जवाब मेरे दोस्तों है बिल्कुल, और हम सब और आप digital marketing की जॉब कर सकते हैं even if you do not have a computer science degree.